Hello friends, good morning, welcome back to my YouTube channel plants and pets lover. Friends, जो मैं प्लांट्स नर्सरी से लाई थी तो मैं इनको धीरे धीरे करके रिपोर्ट करूँगी, क्योंकि अभी इनको लाए हुए आठ दिन हो गए हैं तो इनको रिपोर्टिंग ज़रूरी है, क्योंकि छोटे छोटे पॉलीपैक में ये लगे हुए हैं तो इनको खाद पानी तो चाहिए फ्रेंड्स, तो इसमें इतना न्यूट्रिशंस इनको नहीं मिलेगा कि ये अच्छी ग्रोथ कर सके। इसलिए आठ या दस दिन के बाद आप अपने प्लांट को रिपोर्ट ज़रूर करिए नर्सरी से लाने के बाद। एक दिन एकदम से मत करिए कि आज लाए और आज ही रिपोर्ट कर दें, क्योंकि इनको शौक लगता है उसका। तो आज मैं Ixora के प्लांट को रिपोर्ट करूँगी और ये देखिए बहुत ही हेल्दी प्लांट है और अच्छी ग्रोथ है इसकी और फ्लावरिंग भी हो रही है। तो मैं इसके लिए अभी पॉटिंग मिक्स क्या तैयार करूँगी, आप देखते रहिए फ्रेंड्स। और ये देखिए, ये मैंने लिया है, एक छोटा ही पॉट है, आठ इंच का होगा, क्योंकि एकदम से आपको किसी प्लांट को बड़ा पॉट नहीं नहीं देना है, वो आपको प्लांट का साइज़ देख के ही करना है। अब ये छोटा है तो इसको आप छोटा ही प्लांट में ग्रो कीजिए, तभी अच्छी तरह इसकी ग्रोथ होगी। तो मैंने ये पॉट लिया है फ्रेंड्स, छोटा ही है। और सबसे पहले आपको क्या करना है, ये देखिए मिट्टी जो मैंने तैयार की है, मैं इसमें क्या क्या ले रही हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए मैंने इसमें थोड़ी सी मैंने कोकोपीट ली है इसमें, और ये मेरी गार्डन सॉइल है, बहुत ही अच्छी है। ऑलरेडी ये रेतीली है, इसमें रेत मिलाने की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। थोड़ी सीवीड लिए हैं, सीवीड आप ग्रेनवेल्स ज़रूर डालिए। थोड़ा मैंने इसमें एप्सम सॉल्ट भी लिया है और एप्सम सॉल्ट भी हमारे प्लांट में ज़रूर डालना चाहिए आपको। ये मैंने हल्दी ली है ताकि, सॉरी फ्रेंड्स, ताकि प्लांट्स को फंगस ना लगे। और थोड़ी नीम खली है, नीम खली भी पेस्टिसाइड एक तरह से है और ये ये मिट्टी को कीड़े मकोड़ों से बचाती है। थोड़ी मैंने इसमें रेत ली है क्योंकि सैंड मेरे पास नहीं थी तो थोड़ी ही तो मैंने वो ली है फ्रेंड्स। और ये मेरा वर्मी कंपोस्ट है और ये थोड़ा वर्मी कंपोस्ट इस बार मुझे बहुत ही, जो मैंने लाई हूँ मैं दस किलो का, मैं एक, एक साथ ही ले आती हूँ बैग। और ये देखिए कितनी गीला है ये, बहुत ज़्यादा। तो खैर ठीक है, तो ये वर्मी कंपोस्ट मैं इसमें इतनी मिला रही हूँ, ये देखिए। तो ये सॉइल बन के तैयार है, बहुत ही अच्छी सॉइल है फ्रेंड्स। और इसको आप तैयार करके इसमें प्लांट्स लगा सकते हैं, क्योंकि कोई भी प्लांट आप लगाते हैं फ्रेंड्स मिट्टी में तो थोड़ा ऐसी वेल ड्रेन सॉइल तैयार कीजिए ताकि हम पानी डालें और नीचे से वो ड्रेन हो जाए। तो देखिए मैं इसको मिला लूँगी अच्छी तरह से। और फ्रेंड्स इससे अच्छी तरह से मिलाने के बाद ही हमें अपने प्लांट को इसमें डालना है। फ्रेंड्स मैं हाथ से ही कर रही हूँ क्योंकि हाथ से करने में अच्छी तरह मिल भी जाती है मिट्टी, और हाथ से करने का थोड़ा अलग ही मेरे को मज़ा आता है, अच्छा लगता है, क्योंकि थोड़ा हमें मिट्टी के टच में रहेंगे तभी तो हम गार्डनिंग कर सकते हैं। और अच्छा भी है ये कि आप अपने प्लांट की देखभाल खुद करते हैं, मिट्टी से लेकर के खाद पानी तक के।
तो ये मैंने पॉट लिया है। देखिए मैंने इसके ड्रेनेज होल हैं जो मैंने थोड़े बड़े किए हैं, क्योंकि प्लास्टिक के पॉट में बहुत छोटे छोटे होल होते हैं, तो मैं इनको बड़ा करके लाई हूँ, तभी हमारा पानी इसमें से नीचे से अच्छी तरह से ड्रेन होगा। तो अब मैं इसमें थोड़ा फ्रेंड्स दो ठीकरी डाल दूँगी छेद के ऊपर, और उसके बाद इसमें मैं नारियल की जो वो होती है फ्रेंड्स, नारियल की जटा हिस्सी, वो मैं इसमें डाल दूँगी, क्योंकि वो डालनी आपको ज़रूरी है। और इसमें फिर थोड़ा अगर आपके पास पत्तियाँ वत्तियाँ हैं आपके गार्डन से जो निकलती हैं, वो भी इसमें डाल सकते हैं। उससे एक तो हमारी मिट्टी का वेट कम होगा और प्लांट को नीचे वो धीरे धीरे करके डिकम्पोस्ट होंगी, तो हमारे प्लांट को न्यूट्रिशंस भी मिलता रहेगा, इनसे खाद बन जाएगी ये बाद में। तो ये आप ज़रूर डालिए, क्योंकि पॉट भी इससे हल्का ही रहेगा। तो मेरी तो बालकनी में इतने प्लांट्स हैं फ्रेंड्स, काफ़ी वेट हो गया, तो हल्की मैं मिट्टी ही बनाने की कोशिश करती हूँ, ताकि या तो वर्मी कंपोस्ट में मैं वर्मी कंपोस्ट सैंड और थोड़ी सी मैं उसमें कोकोपीट ज़रूर मिलाती हूँ, ताकि हमारी मिट्टी हल्की रहे थोड़ी। तो ये मैंने इसमें मिला लिया है फ्रेंड्स। अब मैं इसको निकालूंगी और निकाल करके फिर आपको आपके साथ शेयर करती हूँ कि मैं दिखाती हूँ फ्रेंड्स इसको। अभी एक हाथ से नहीं निकलेगी, तो देखिए ये मैंने इसको निकाला है फ्रेंड्स इसमें से, और देखिए कितनी हार्ड इसकी मिट्टी है फ्रेंड्स। इसमें कैसे कोई प्लांट ज़्यादा दिन तक सर्वाइव कर सकता है। तो एकदम ठोस है। मैं कोशिश करूँगी इसको थोड़ा थोड़ा ढीला करूँ, लेकिन ज़्यादा मैं नहीं करूँगी, क्योंकि फिर अगर रूट्स इसकी टूट गई तो फिर ये प्लांट्स ग्रो नहीं करेगा, शॉक में चला जाएगा ये। तो इसलिए थोड़ी सी तो मैं निकालूंगी। ये देखिए कितनी मिट्टी चिकनी है, ये देखिए बहुत ही ज़्यादा मतलब हार्ड है इसकी सॉइल। तो इसको मैं थोड़ा अभी रख के देखती हूँ कि कितना इसको ठीक बैठ रहा है इस पॉट में। ये देखिए ठीक है बिल्कुल। तो थोड़ी सी मैं और ढीली करके इसकी मिट्टी और मैं इसमें इसको, ये देखिए मैंने इसको रिपोर्ट कर दिया है फ्रेंड्स। मैं पूरी तरह से इसको जैसे मैंने इसको मिट्टी निकाली है वो मैं नहीं दिखा पाई, लेकिन हाँ मैंने बहुत अच्छी तरह से कोशिश की है कि ये इसकी रूट्स डैमेज ना हो। तो इसके बाद आप इसमें फ़र्स्ट टाइम जब पानी देंगे तो इतना पानी दीजिए कि नीचे से निकल जाए, मतलब अच्छी तरह से पानी दीजिए ताकि ड्रेन हो जाए वो। और उसके बाद आप इसको उठा करके छाया की जगह पे रख सकते हैं, मतलब शेड में ही रख रखना है इसको तीन चार दिन, और ये प्लांट फिर अच्छे से ग्रो करेगा। तो मैं आने वाले टाइम पे इसकी ग्रोथ आपके साथ शेयर करूँगी कि कैसी ग्रोथ है इसकी। ये देखिए अभी तो फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी है, जो न्यू न्यू फ्लावर्स आ रहे हैं ये देखिए। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की वीडियो Ixora प्लांट्स के ऊपर, प्लांट के ऊपर। बहुत ही सुंदर प्लांट है, बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग होती है इस पर, बहुत सुंदर लगता है जब गुच्छों में फूल आते हैं। तो देखिए इधर मैं अपने ये प्लांट दिखा रही हूँ आपको, मॉस रोज़ के, पोर्चुल का। तो सारे प्लांट्स की ग्रोथ बड़ी ही अच्छी है, ये देखिए। और फ्रेंड्स आप कैसे अपने प्लांट्स की केयर करते हैं, ये देखिए मेरे इधर कबूतर भी मेरी बालकनी में आते हैं, ये देखिए। और ये पोर्चुलका के प्लांट काट काट के ले जाते हैं ये अपने घोंसले में रखने के लिए। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी मेरी ये रिपोर्टिंग की वीडियो? अगर अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फ्रेंड्स, कमेंट में बताइए कि आप अपने प्लांट की सॉइल कैसे बनाते हैं और अगर मेरा ये अच्छा लगा है सॉइल बनाने का तरीका, मैंने इसमें क्या कुछ कमी तो नहीं रह गई फ्रेंड्स, तो बताना, आप अपनी राय ज़रूर दीजिए। धन्यवाद फ्रेंड्स।